हेलो दोस्तों, एग्ज़ाम के RTO/MVSI exam के तीन दिन बचे हैं और एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी और सूचना प्रौद्योगिकी। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चंस बनने की संभावना है, तो मैंने सोचा इस पर एक लास्ट वीडियो बना दिया जाए। और आज मैं कोई पेन यूज़ नहीं करूँगा ताकि आप अच्छे से स्क्रीनशॉट बाकी मतलब साफ़ सुथरी पीडीएफ या स्क्रीनशॉट्स ले सकते हो, जिससे कि आपको पढ़ने में आसानी रहेगी, अपने मोबाइल में स्टोर कर सकते हो। शुरुआत करते हैं सामान्य विज्ञान तकनीकी, जीव विज्ञान की हमने बात की थी पिछले वीडियो में। फिजिक्स बहुत इजी टेंथ लेवल की फिजिक्स आएगी, वो आपको पता है, मतलब ठीक है। इसमें प्रकाश और विद्युत धारा और उसका दैनिक जीवन में उपयोग ये आएगा, ये आप पढ़ पढ़ सकते हो आप, ठीक है, अपने आप से। रसायन विज्ञान में तत्व यौगिक इनके बारे में आपको पता होगा, अणु परमाणु के बारे में, ठीक है। तकनीकी के बारे में हम बात करते हैं। तकनीकी जो विज्ञान की चौथी शाखा है तकनीकी, उसके अंतर्गत हम पढ़ते हैं अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी और सूचना प्रौद्योगिकी को, ठीक है। तो अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी स्पेस टेक्नोलॉजी की बात करते हैं। इसमें क्या क्या पढ़ना होता है हमें? सामान्य परिचय पढ़ना होता है, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम, सैटेलाइट, इसकी संरचना, उपग्रह प्रक्षेपण यान मतलब सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल, विभिन्न विभिन्न कक्षाएं जिनको ऑर्बिट्स कहते हैं, विभिन्न उपग्रह सैटेलाइट्स जिसमें दूर संचार उपग्रह हो सकता है, नेविगेशन सैटेलाइट हो सकती है, रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट्स हो सकती है, और अंतरिक्ष अन्वेषण कार्यक्रम स्पेस एक्सप्लोरेशन प्रोग्राम्स की बात करेंगे, और वैश्विक अंतरिक्ष कार्यक्रम, ठीक है, इनकी हम बात करेंगे। तो सामान्य परिचय देख लेते हैं। एच जी वेल्स ने सर्वप्रथम अंतरिक्ष की परिभाषा देते हुए बताया था कि पृथ्वी के वायुमंडल की बाहरी परतों से प्रारंभ होने वाला वह रिक्त स्थान जहां अन्य आकाशीय पिंड प्लाज्मा अवस्था में हाइड्रोजन तथा विद्युत चुंबकीय विकिरणें पाई जाती हैं, अंतरिक्ष कहलाता है। मतलब एक धरातल से वायुमंडल, एक धरातल से सीमा होती है एक निश्चित, जैसे मान लीजिए सौ किलोमीटर, अस्सी किलोमीटर, उसके बाद में अंतरिक्ष शुरू हो जाता है। जबकि कॉरमैन ने क्या कहा है, कॉरमैन ने कहा है, कॉरमैन के अनुसार पृथ्वी के समुद्र तल से बासठ मील्स या सौ किलोमीटर के बाद अंतरिक्ष प्रारंभ हो जाता है। इस, इस सीमा रेखा को कॉरमन रेखा भी कहते हैं। और नासा ने क्या माना है, नासा ने अस्सी किलोमीटर के बाद में अंतरिक्ष को प्रारंभ माना है, ठीक है। उसके बाद में अंतरिक्ष अन्वेषण कार्यक्रम, जो स्पेस एक्सप्लोरेशन जो होता है, हमेशा से मानव जिज्ञासा का विषय रहा है, इसलिए समय समय पर मानव ने दो प्रकार से अंतरिक्ष को जानने की कोशिश की है। एक तो टेलीस्कोप की सहायता से, जो पृथ्वी की सहायता, पृथ्वी की सतह पर टेलीस्कोप, बड़े बड़े टेलीस्कोप होते हैं, उनसे हम किन्हीं ग्रहों को देखते हैं, ठीक है। जैसे कि सुशांत सिंह राजपूत के पास में एक बड़ा टेलीस्कोप टेलीस्कोप था जो चंद्रमा के ऊपर देखता था अपना प्लॉट, ठीक है। दूसरा अंतरिक्ष में उपग्रह सैटेलाइट्स के द्वारा, जिसमें मानव मिशन, मानव को भेज देते हैं, Chandrayaan, Mangalyaan, space probe, spacecraft, जिसमें स्पेस क्राफ्ट में लैंडर होता है, आर्बिटर होता है, रोवर होता है, जैसा कि हमने मंगल मिशन के दौरान भेजा था, ठीक है। इसके बाद में अंतरिक्ष घटनाक्रम की बात करते हैं। अंतरिक्ष घटनाक्रम सबसे पहले नाइनटीन फोर्टी सेवन में यूएसए ने सर्वप्रथम वी टू रॉकेट की सहायता से अंतरिक्ष में मक्खियों को भेजा। फिर नाइनटीन फिफ्टी सेवन में सोवियत रूस ने स्पुतनिक फर्स्ट, स्पुतनिक प्रथम, उसके द्वारा प्रथम मानव निर्मित उपग्रह छोड़ा गया।
स्पुतनिक द्वितीय में प्रथम जंतु जो कि कुतिया थी, जिसको लाइका कहते हैं हम, पृथ्वी की कक्षा में पहुंची। फिर 1961 में यूरी गागरिन, सोवियत रूस के थे यूरी यूरी गागरिन भी। अब ये केवल अंतरिक्ष में जाके वहाँ थोड़ी देर रुक कर वापस आ गए। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम मनुष्य जो कि सोवियत रूस रूस से थे। कौन सा यान था इनका? वोस्टोक नामक यान था और 100 लगभग 108 मिनट अंतरिक्ष में इन्होंने बिताए। 1961 के बाद में उन्नीस सौ उनसत्तर 1969 चंद्रमा की सतह पर सर्वप्रथम मनुष्य पहुंचे। पहला कौन था? नील नील आर्मस्ट्रॉन्ग और उसके साथ में दो अन्य यात्री और थे, बज एल्ड्रिन और माइकल कॉलिंस। ठीक है, आ, नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो थे, इन इनका जो यान था वो था अपोलो 11 और नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने सबसे पहले चंद्रमा की सतह पर जो है कदम रखा और उसके बाद में बज एल्ड्रिन इन्होंने कदम रखा, ठीक है ना। माइकल कॉलिंस है वो दूसरे भाग में थे, जो रॉकेट जाता है रॉकेट के आगे के भाग में नील आर्मस्ट्रॉन्ग थे और रॉकेट के पिछले वाले भाग में जो ऑर्बिट में रोटेट कर रहा था उसमें थे माइकल कॉलिंस। मतलब चंद्रमा पर केवल दो लोग गए, नील आर्मस्ट्रॉन्ग और बज एल्ड्रिन। माइकल कॉलिंस जो उसका दूसरा वाला भाग था उसमें रह गए थे, जो कि ऑर्बिटर में ऑर्बिट में चक्कर लगा रहा था। 1971 1971 प्रथम अंतरिक्ष स्टेशन सोवियत रूस के द्वारा स्थापित किया गया, जिस पर सोयुज यान को भेजा गया। लेक, लेकिन इसमें अंतरिक्ष इसमें गए अंतरिक्ष यात्री इसी यान में मर गए। मतलब जो इसके इसमें गए थे वो इसी में ही मर गए। मतलब अगर आज की तारीख में उनको देखा जाए तो वो स्पेस में कहीं ना कहीं चक्कर लगा रहे हैं आज भी, ठीक है ना, वो अभी भी उसी वो है। लेकिन अगर भारत की बात करें 1969 में Indian space research organisation ISRO की स्थापना हुई इंडिया के अंदर। 1975 में भारत का प्रथम उपग्रह आर्यभट्ट, जिसको सोवियत रूस के द्वारा छोड़ा गया। 1975 में भारत का पहला उपग्रह कौन सा था? पहला सैटेलाइट था आर्यभट्ट। 1981 स्पेस शटल कार्यक्रम यूएसए का कार्यक्रम था ना, नासा का, जो कि 2011 में पूरा हुआ। इसके तहत तीन जो है यानों को भेजा गया। पहला कोलंबिया, डिस्कवरी, अटलांटिस, ठीक है, जैसे यान, यानों के द्वारा मानव अंतरिक्ष मिशन पूरे किए गए। आपको पता है कोलंबिया यान कल्पना चावला का था, जो कि वापस आते समय जो है क्रैश हो गया था और वो एक्सपायर हो गई थी। 1981 में आपको याद रखना है स्पेस शटल कार्यक्रम यूएसए के द्वारा हुआ, जो 2011 में पूरा हुआ। उसके बाद में नाइनटीन एटी वन के बाद में नाइनटीन नाइन्टी, उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ नब्बे में प्रथम अंतरिक्ष टेलीस्कोप, स्पेस टेलीस्कोप, जिसका नाम है हब्बल। हब्बल टेलीस्कोप को नासा के द्वारा लो अर्थ ऑर्बिट, निम्न भू कक्षा में स्थापित किया गया। अब लो अर्थ ऑर्बिट क्या होती है ये हम आगे पढ़ेंगे कि एलईओ जो होता है, लियो निम्न भूकक्षा में स्थापित किया गया। वो प्रथम अंतरिक्ष टेलीस्कोप था जो कि नासा के द्वारा स्थापित किया गया 1990 में। फिर सन 2000 में, इसके 10 साल बाद में अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन आईएसएस को आ, वही निम्न भूकक्षा मतलब लो अर्थ ऑर्बिट उसमें स्थापित किया गया। किसके द्वारा? इसमें चार लोग, चार चार एजेंसियों का, सॉरी पांच एजेंसियों का योगदान है, जिसमें यूएसए की नासा, रॉसकॉस्मोस रूस की, सीएसए कनाडा की, ईयू यूरोपियन यूनियन, तो जाक्सा जो जापान की एरोस्पेस कंपनी है, ऑर्गेनाइजेशन है जापान की जाक्सा, उनका योगदान है। उसके बाद हम बात करते हैं 2006 की। 2006 बाहरी ग्रहों आउटर प्लैनेट्स जैसे जैसे प्लूटो, बृहस्पति आदि का अध्ययन करने के लिए नासा के द्वारा न्यू फ्रंटियर प्रोग्राम प्रारंभ किया गया, जिसके तहत 2006 में न्यू होराइजन्स होराइजन्स को प्लूटो का अध्ययन करने के प्रक्षेपित किया गया। 2000 ये 2015 में प्लूटो की कक्षा में पहुंचा, ठीक है, 2006 में भेजा गया था और 2015 में जाके प्लूटो की कक्षा में पहुंचा। इस न्यू फ्रंटियर प्रोग्राम के तहत बृहस्पति का अध्ययन करने हेतु जूनो भेजा गया, जो कि 2016 में बृहस्पति की कक्षा में पहुंचा। इसी कार्यक्रम से हमें सौरमंडल का अंतिम अंतिम का हाइड्रोजन से बना होना ये पता चला 2018 में। मतलब हम ये कह सकते हैं कि सौरमंडल का जो अंतिम ग्रह है वो किससे बना हुआ है? हाइड्रोजन से। ये कब पता चला? 2018 में। किससे पता चला? जूनो से पता चला। तो आपको ये याद रखना है 2006 में न्यू फ्रंटियर प्रोग्राम प्रारंभ किया नासा के द्वारा, उसके द्वारा 2006 में न्यू होराइजन्स को भेजा गया, एक यान का नाम है, प्लूटो का अध्ययन करने के लिए। और इसी प्रोग्राम के तहत जुपिटर मतलब बृहस्पति का अध्ययन जूनो के द्वारा किया गया, ठीक है। जूनो भी एक यान का नाम है जो कि 2016 में बृहस्पति की कक्षा में पहुंचा। फिर 2013 की बात करें, 2013 इसरो का जो मंगलयान है, मार्स ऑर्बिटर मिशन जिसको एमओएम बोलते हैं, तथा नासा का मावेन यान मंगल का अध्ययन करने हेतु प्रक्षेपित किए गए, जो कि सितंबर 2014 में मंगल की कक्षा में पहुंचे, मतलब एक साल बाद में। फिर 2018 नासा के द्वारा सूर्य का अध्ययन करने हेतु पार्कर सोलर प्रोब को भेजा गया। 2019 में अप्रैल में कैटी वोमेन के नेतृत्व में एम एटी सेवन गैलेक्सी में उपस्थित ब्लैक होल की तस्वीरें जारी की गई। 2019 की बात करते हैं, 2019 में अक्टूबर में हवाई द्वीप पर स्थित मोनाकिया ज्वालामुखी पर लगाए गए सुबारू टेलीस्कोप की सहायता से शनि के 20 नए उपग्रह खोजे गए। हवाई द्वीप पर एक ज्वालामुखी है मोनाकिया, और वहाँ पर एक टेलीस्कोप लगाया गया था जिसका नाम था सुबारू टेलीस्कोप, और उसकी सहायता से शनि के 20 नए उपग्रह खोजे गए 2019 में। उसके बाद में अगर INDIAN SPACE PROGRAM की बात करें, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम की बात करें, तो 1962 में डॉक्टर विक्रम साराभाई की अध्यक्षता में Indian National Committee for Space Research, भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति का गठन हुआ उन्नीस सौ बासठ में। और ये किस, ये जो समिति थी ये किसके अंतर्गत आती थी? परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत आती थी। एक साल बाद में उन्नीस सौ तिरसठ में केरल के थुम्बा तिरुवनंतपुरम में प्रथम साउंडिंग रॉकेट नाइक अपाचे को प्रक्षेपित किया गया, जो कि यूएसए में निर्मित था, अमेरिका में निर्माण किया गया था उसका। इस स्थान को थुम्बा भूमध्य रेखीय साउंडिंग रॉकेट प्रक्षेपण केंद्र कहा गया। वर्तमान में इस, इसका नाम क्या है? वर्तमान में ये थुम्बा जो तिरुवनंतपुरम में है, इसका नाम है डॉक्टर विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र, इसके रूप में प्रसिद्ध है। 1963 के बाद में 1969 15 अगस्त, अभी मैंने पहले बताया था कि इसरो की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी, तो 1969 में 15 अगस्त को ISRO Indian space research organisation की स्थापना हुई। फिर 1972 में अंतरिक्ष आयोग स्पेस कमीशन का गठन किया गया और अंतरिक्ष विभाग का गठन किया गया भारत में। फिर एंट्रिक्स कॉरपोरेशन क्या है? एंट्रिक्स कॉरपोरेशन इसरो की वाणिज्यिक इकाई है जो कि व्यावसायिक गतिविधियों से संबंधित है और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? बेंगलुरु में। 6 मार्च 2019 बेंगलुरु में ही कंपनी अधिनियम 2013 के अंतर्गत एन एस I L मतलब न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड की स्थापना की गई और ये जो N I N S I L है ये भी व्यावसायिक गतिविधियों से ही संबंधित है। तो चार डेट याद रखनी है, चार ईयर याद रखने हैं, 1962, 1963 और 1969, 1972। उसके बाद में इसरो के विभिन्न शहरों में केंद्र, जैसे इसरो की स्थापना हुई उसके बाद में धीरे धीरे अलग अलग शहरों में केंद्र स्थापित हुए, जिसमें पहला दिल्ली, फिर मोहाली, देहरादून, लखनऊ, जोधपुर, जोधपुर सेक्टर आठ में है, उदयपुर, उदयपुर में सौर वेधशाला में स्थापित किया गया है, माउंट आबू में इंफ्रारेड वेधशाला, ठीक है। अगर आप गुरु शिखर पर जाओगे तो आपको वहाँ पर जस्ट सामने एक बड़ा सा हॉल दिखेगा, वो उसी के लिए अंतरिक्ष कार्यक्रम के लिए। अहमदाबाद, भोपाल, मुंबई, नागपुर, बेंगलुरु, हासन ये कर्नाटक में है, बेलालू ये भी कर्नाटक में है, अलुवा, तिरुवनंतपुरम, महेंद्रगिरी, हैदराबाद, श्रीहरिकोटा, तिरुपति, पोर्ट ब्लेयर, कोलकाता और शिलोंग। ये तेईस सेंटर जो हैं ये इसरो के विभिन्न केंद्र हैं। इसके बारे इसके बाद में बात करते हैं कक्षा की, ऑर्बिट की। ऑर्बिट क्या होता है? ऑर्बिट मानी कक्षा, पृथ्वी के चारों ओर का वह स्थान जिसमें कोई उपग्रह लगातार चक्कर लगाता है, कक्षा कहलाती है। कितने प्रकार की कक्षा होती है? चार प्रकार की कक्षाएं होती हैं। अभी सबसे पहले आई थी आ, लियो, मतलब लो अर्थ ऑर्बिट, निम्न भू कक्षा, पृथ्वी के धरातल से 200 से 2000 किलोमीटर की दूरी पर निम्न भूकक्षा होती है। मध्य भूकक्षा जो कि पृथ्वी के धरातल से 2000 से पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी किलोमीटर, मतलब लगभग छत्तीस हज़ार। अगर अपन लूसेंट वगैरह पढ़ते हैं तो तुल्यकालिक जो उपग्रह होते हैं उनमें छत्तीस हज़ार किलोमीटर दूरी पर, मतलब छत्तीस हज़ार पूरा एग्जैक्ट लोकेशन, मतलब आ, कहते हैं ना राउंड ऑफ में, राउंड ऑफ में छत्तीस हज़ार ले लेते हैं, लेकिन एक्चुअल डिस्टेंस कितनी है? Thirty five thousand seven hundred and eighty six kilometres. तो मीडियम अर्थ ऑर्बिट 2000 किलोमीटर से पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी किलोमीटर तक, और भूतुल्यकालिक कक्षा मतलब जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट और भू स्थिर कक्षा जियो स्टेशनरी ऑर्बिट, ये पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी किलोमीटर से भी अधिक ऊंचाई पर ये कक्षाएं होती हैं। तो चार प्रकार की कक्षाएं हो गई, निम्न भूकक्षा 200 से 2000 किलोमीटर, मध्य भूकक्षा 2000 से पैंतीस हज़ार सात सौ और भूतुल्यकालिक कक्षा या फिर भूस्थिर कक्षा, ये पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी किलोमीटर से भी अधिक ऊंचाई पर ये कक्षाएं होती हैं। इसके बाद में बात करते हैं सबसे पहली लियो की, लो अर्थ ऑर्बिट, निम्न भू कक्षा जो होती है 200 से 2000 की ऊंचाई पर होती है, 200 से 2000 किलोमीटर की ऊंचाई पर होती है। ध्रुवों के मध्य उपग्रह लगभग 80 से 30 130 मिनट में एक चक्कर पूरा करता है। ध्रुव मतलब नॉर्थ पोल और साउथ पोल, मतलब अगर हम पृथ्वी की बात करें तो पृथ्वी में ऊपर से नीचे की तरफ जो चक्कर लगाते हैं वो, तो वहाँ पर 80 से 130 मिनट में पूरा चक्कर कर लेते हैं, ठीक है। ध्रुवीय कक्षा भी कहते हैं इसको, जो भू निम्न भू कक्षा है उसको ध्रुवीय कक्षा भी कहते हैं, क्योंकि जो सैटेलाइट है, उपग्रह जो हैं वो वर्टिकली चक्कर लगाते हैं। इन कक्षाओं में जासूसी उपग्रह हो सकते हैं, रिमोटिंग रिमोट सेंसिंग उपग्रह जो होते हैं, अंतरिक्ष स्टेशन, स्पेस टेली टेलीस्कोप को स्थापित करते हैं। उसके बाद में आती है मध्य भू कक्षा। मध्य भू कक्षा मतलब medium earth orbit. Medium earth orbit जिसको मियो बोलते हैं, एम ई ओ, ये 2000 पृथ्वी के धरातल से हम बात करें 2000 किलोमीटर से ऊपर और पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी किलोमीटर नीचे यहाँ पर ये कक्षा स्थित होती है। उपग्रह इन कक्षाओं में लगभग बीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर, बीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर लगभग 12 से 24 घंटे के समय में एक चक्कर पूरा करते हैं। इन कक्षाओं में नेविगेशन सैटेलाइट्स को स्थापित किया जाता है, ठीक है। इसके बाद में तीसरी आती है भूस्थिर कक्षा, geo stationary orbit. Geo stationary orbit की या फिर हम कहें जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट, दोनों एक ही बात है। ये दोनों, इनकी ऊंचाई पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी किलोमीटर से ऊपर होती है, मतलब पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी किलोमीटर से ऊपर जो आ, कक्षा स्थित होती है वो होती है जियो स्टेशनरी ऑर्बिट, भूस्थिर कक्षा। ये कक्षा विषुवत रेखा के ऊपर पाई जाती है। विषुवत रेखा मतलब इक्वेटर। देखो आपको एक अर्थ दिख रही है इसमें, और अर्थ है, अर्थ को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रही है, वो है इक्वेटर, विषुवत रेखा कहते हैं। और इसी के जस्ट ऊपर एक ऑर्बिट पाया जाता है, कितने ऊंचाई पर, पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी किलोमीटर की ऊंचाई पर, उसको कहते हैं भूस्थिर कक्षा। इसमें गति करता हुआ उपग्रह पृथ्वी के घूर्णन काल के बराबर समय में एक चक्कर पूरा करता है। पूरी अर्थ के बराबर चौबीस घंटे में एक चक्कर पूरा करता है उपग्रह। अतः ये उपग्रह पृथ्वी की सतह से एक स्थान पर दिखाई देते हैं। तो जैसे अगर हम ऊपर देखेंगे तो वो एक ही स्थान पर, क्योंकि पृथ्वी के साथ साथ चक्कर लगा रहा है एक तरह से, पृथ्वी अपनी अक्ष पर, अपने अक्ष पर घूम रही है, तो एक चक्कर पूरा करती है पृथ्वी चौबीस घंटे में। तो चौबीस घंटे में ही ये जो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट जो होती हैं, अगर वो चक्कर लगा रही हैं तो वो एक ही स्थान पर हमको दिखेंगी, ठीक है। एग्जाम्पल कौन से हैं, अगर मौसम और दूरसंचार के उपग्रह जो होते हैं, मौसम और दूरसंचार सैटेलाइट जो होती हैं, वो इन कक्षाओं में स्थापित की जाती है। उसके बाद में नोट में देखिए, सूर्य तुल्यकालिक कक्षा क्या होती है, सन सिंक्रोनाइज सिंक्रोनस ऑर्बिट क्या होता है। एक प्रकार की भू निम्न भूकक्षा ही है, मतलब लियो ही है, लो अर्थ ऑर्बिट ही है, जिसमें चक्कर लगाता हुआ उपग्रह का निश्चित भाग हमेशा सूर्य के सामने रहता है और इन कक्षाओं में रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट्स को स्थापित करते हैं। और दूसरी होती है, पहली तो एसएसओ और दूसरी भू स्थानांतरण कक्षा, मतलब जियो ट्रांसफ़र ऑर्बिट जीटीओ कहते हैं। भूतुल्यकालिक या भूस्थिर कक्षाओं में उपग्रह को स्थापित करने से पूर्व इन्हें जियो ट्रांसफ़र ऑर्बिट्स में जीटीओ में भेजते हैं, जहां से थ्रस्टर्स बूस्टर्स के द्वारा निर्धारित कक्षा में पहुंचते हैं। बूस्टर्स क्या होते हैं कि पहले एक मान लो पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी किलोमीटर के ऊपर हमको किसी उपग्रह को, किसी सैटेलाइट को एस्टैब्लिश करना है, सब स्थापित करना है, तो अब वहाँ तक इतनी ऊंचाई तक वो स्थापित होगा, उससे पहले इनको एक जियो ट्रांसफ़र ऑर्बिट में, जिसको बोलते हैं भू स्थानांतरण कक्षा में भेजा जाएगा। फिर वहाँ पर बूस्टर्स, मतलब उसमें बूस्टर्स लगे रहते हैं, जैसे ही वो उस कक्षा में जाएगा तो वहाँ से वो बूस्टर्स ऑन हो जाएंगे और वो अपनी निर्धारित कक्षा में पहुँच जाएंगे। उसके बाद में देखो, ये था अपना अंतरिक्ष कार्यक्रम पूरा का पूरा, मैंने बहुत लगभग सत्रह मिनट में कंप्लीट हो गया है। उसके बाद में हम बात करते हैं INFORMATION TECHNOLOGY की, कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की। कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी कह दो चाहे INFORMATION TECHNOLOGY कह दो, एक ही बात है। चार प्रकार की चीज़ें होती है इसमें, चार प्रकार की गतिविधियाँ होती हैं, जिसमें एक सूचना जिसको इंफॉर्मेशन कहते हैं, सूचने को सूचना को भेजने वाला जिसको ट्रांसमीटर कहते हैं, संचार माध्यम की सूचना किस माध्यम के द्वारा भेजी जा रही है उसको मीडियम कहते हैं, कम्युनिकेशन मीडियम। और चौथा होता है प्राप्तकर्ता, मतलब रिसीवर। मान लीजिए आप किसी सूचना को भेज कहीं भेज रहे हो, ठीक है, तो चार प्रकार होंगे उसमें। आपके पास में जो सूचना है उसको आप भेज रहे हो और किसके थ्रू भेज रहे हो और कौन प्राप्त कर रहा है, तो इसको हम इस प्रकार से पता कर सकते हैं। मान लीजिए कोई भी सूचना प्रसारण माध्यम है या कोई चैनल है, उसके चार प्रमुख घटक होते हैं जो हमने अभी पढ़े हैं। मान लीजिए, देखिए आप यहाँ चित्र देखेंगे तो एक व्यक्ति है, वो आ, मोबाइल फ़ोन का प्रयोग करते हुए दूसरे आदमी को फ़ोन करता है, तो उसके पास में जो सूचना है वो सिग्नल्स के रूप में पहले कहाँ जाएगी, प्रेशर ट्रांसमीटर कौन हो गया, खुद हो गया वो, और कम्युनिकेशन मीडियम, अब यहाँ पर कोई सैटेलाइट होगी तो ये सिग्नल्स एक आदमी से उस कहाँ तक पहुँचेंगे, उस सैटेलाइट तक पहुँचेंगे। फिर वो सैटेलाइट दूसरे नेटवर्क में भेजेगी, दूसरे व्यक्ति के फ़ोन का जो नेटवर्क है, नेटवर्क एरिया है, वहाँ तक पहुँचेगी और वहाँ से फिर रिसीवर उसको रिसीव करेगा। तो सूचना सूचना के बाद में हो गया प्रेषक। प्रेषक मतलब ट्रांसमिट ट्रांसमीटर जो होते हैं उसमें भी कई प्रकार हो सकते हैं, जैसे ट्रांसड्यूसर हो गए, मॉड्यूलेटर हो गए, एम्पलीफायर हो गए, एंटीना हो गए, ठीक है ना। फिर संचार माध्यम कौन कौन से होते हैं? संचार माध्यम या तो संचार लाइंस होती हैं, या ऑप्टिकल फाइबर्स होते हैं, या स्पेस वेव्स होती हैं। अब चूंकि मोबाइल की बात कर रहे हैं तो स्पेस वेव्स के थ्रू होता है। अगर मान लीजिए हम टेलीफोन की बात कर रहे हैं, जो हमारे पास में लैंडलाइन कनेक्शन होता है, उसमें कौन सी लाइन होती है? ट्रांसमिशन लाइन होती है, मतलब केबल का यूज़ करते हैं। और अगर हम इंटरनेट हाई स्पीड इंटरनेट का यूज़ करते हैं तो उसमें ऑप्टिकल फाइबर केबल यूज़ की जाती है, उनके बारे में आगे पढ़ेंगे। फिर सामने अगर ग्राही, ग्राही की बात करते हैं तो रिसीवर जो होता है <coughs> जिसमें एंटीना, डिमोड्यूलेटर, एम्पलीफायर और ट्रांसड्यूसर, ये तीनों चारों प्रकार उसमें आते हैं। मान लीजिए अपन टीवी चलाते हैं तो टीवी के आ, कोई भी चैनल आएगा तो हम कहाँ उसको रिसीव कौन करेगा, वो एंटीना रिसीव करेगा और फिर टीवी के अंदर हमको चित्र दिखाई देंगे। उसके बाद में आगे बात करते हैं सूचना, वह विचार या संदेश जिसे एक से दूसरे स्थान तक भेजा जाना है, सूचना कहलाती है। सूचना के प्रकार कैसे हो सकते हैं? ऑडियो या वॉक संदेश, मतलब हम आ, बोलते हैं, हमारा जो आ, कथन है वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाए। ऑडियो या वीडियो, जैसे चलचित्र संदेश, टीवी में जो चित्र आ रहे हैं वो दोनों, या फिर हम जो वीडियो कॉल कर, करते हैं वो, या फिर तीसरा प्रतिलिपि संदेश, लेटर, जैसे कि ईमेल हो गया, जी मेल, ईमेल, ठीक है, लेटर, ये सारी सूचनाओं के प्रकार हैं। फिर आगे बात करते हैं सूचना तंत्र, चार प्रकार हमने इसके पढ़ ही लिए। इंफॉर्मेशन, प्रेषक मतलब ट्रांसमीटर, संचार माध्यम, संचार माध्यम को हम कम्युनिकेशन मीडियम भी बोलते हैं, चैनल भी कहते हैं, और चौथा होता है प्राप्तकर्ता मतलब रिसीवर। सूचना की बात कर ली हमने। दूसरी ट्रांसमीटर, ट्रांसमीटर क्या होता है कि सूचना को किसी स्थान पर भेजने वाला, मतलब जैसे मान लो आ, हम कोई लेटर पोस्ट कर रहे हैं तो लेटर को पोस्ट हमने पोस्ट ऑफिस के डब्बे में डाल दिया, अब वहाँ से सूचना को एकत्रित किसने की? पोस्टमैन ने, और पोस्टमैन उसको दूसरी जगह दे के आएगा। तो प्रेषक का काम कौन कर रहा है? पोस्टमैन कर रहा है। तो उसी प्रकार से, ठीक है, अब हम बात करते हैं इसमें कौन कौन से मीडियम होते हैं। जैसे ट्रांसड्यूसर की बात करते हैं तो अगर हम ऑडियो संदेश भेज रहे हैं तो ऑडियो संदेश को जैसे कोई साउंड हमने भेजी है, रिकॉर्डिंग भेजी है, तो रिकॉर्डिंग को क्या करेगा, पहले इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में, विद्युत संकेत में परिवर्तित करता है। जैसे माइक है तो माइक क्या करेगा, हमने बोला और वो लाउड स्पीकर तक कैसे पहुंचेगा, एक वायर कनेक्टेड होता है, तो माइक क्या करेगा, माइक के अंदर ट्रांसड्यूसर होता है एक तरह से, तो वो ध्वनि के संकेतों को कैच करेगा, उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट करेगा और फिर वो आगे पहुंचाएगा, ठीक है। जैसे माइक की बात करें। नंबर दूसरा होता है मॉड्यूलेटर। ये सूचनाओं को उच्च आवृत्ति वाली वाहक तरंगों पर व्यवस्थित करता है। उच्च आवृत्ति मतलब हाई फ्रिक्वेंसी फ्रीक्वेंसी वेव्स पर व्यवस्थित करता है। नंबर तीसरा होता है एम्पलीफायर। एम्पलीफायर मतलब ये सूचना संदेशों की शक्ति को बढ़ाता है। जैसे एम्पलीफायर लगाते हैं ना अपन, लाउड स्पीकर लगाते हैं, अपन धीरे से बोल रहे हैं उसको और तेज़ बोलने के लिए, ज़्यादा ऊंची आवाज़ में बोलने के लिए एम्पलीफायर यूज करते हैं। नंबर चौथा होता है एंटीना। एंटीना क्या करता है, सूचना को संचार माध्यम की ओर भेजता है, ठीक है ना, या फिर सूचना को कैच भी करता है, ठीक है, संचार माध्यम से। जैसे अभी मैंने एक एग्जांपल बताया था, यहाँ पर ये एक एंटीना लगा हुआ है, ये संचार माध्यम है, तो ये संचार माध्यम की तरफ भेज भी रहा है और दूसरा एंटीना है वो इसको कैच भी कर रहा है। उसके बाद में बात करेंगे तीसरा संचार माध्यम की, ट्रांसमि एंटीना की बात कर ली। <clears throat> अब एंटीना जो है सूचना को किस फॉर्म में भेजते हैं हम, डिजिटल फॉर्म में भी भेज सकते हैं या फिर एनालॉग फॉर्म में भी भेज सकते हैं। डिजिटल फॉर्म जिनमें बाइनरी सिस्टम का यूज़ किया जाता है, जिसमें जीपीएस, अगर हमको जीपीएस यूज़ करना हो, ठीक है, लोकेशन के लिए ईमेल यूज़ करना हो, मोबाइल स्क्रीन पर कोई संदेश पढ़ना हो, तो वो सारे बाइनरी सिस्टम है। बाइनरी डिजिट्स मतलब जीरो और वन के रूप में डिजिटल संकेत के रूप में वो सूचनाएं प्राप्त होती हैं। और एनालॉग संकेत, एनालॉग संकेत मतलब जैसे टेलीग्राफ हो गया, टेलीविज़न हो गया, टेलीफोन हो गया, रडार हो गया, उसमें साइन वेव्स चलती हैं, ठीक है, वो एनालॉग मतलब बाइनरी का यूज़ नहीं होता, उसमें साइन वेव्स या एनालॉग सिग्नल्स का यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो सूचना को डिजिटल या एनालॉग रूप में भी भेज सकते हैं। उसके बाद में संचार माध्यम के आधार पर सूचना तंत्र निम्नलिखित प्रकार के। पहला होता है संचरण लाइन। आपने देखो एक डायग्राम दिख रहा है, उसमें एक टीवी लिखा हुआ है। टीवी टीवी में अगर अपन को आ, दो तार मतलब एक प्लग कनेक्ट करना हो और उसमें दो तार लगे होते हैं और दो तार सीधे कहाँ जुड़े होते हैं, एंटीना से, ठीक है। एंटीना से डायरेक्ट हमने तार जोड़ दिए तो दूरदर्शन इसमें सूचना एनालॉग संकेत के रूप में भेजी जाती है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं समानांतर समांतर युग्म लाइन। संचरण लाइन का मतलब जिसका पहला भाग हो गया समांतर युग्म लाइन, मतलब दो वायर हैं तो वो एंटीना तक पहुंचते हैं और वहाँ से संकेत या सूचनाएं प्राप्त करके वापस टेलीविज़न में, दूरदर्शन में भेजते हैं। नंबर दूसरा कोएक्सियल केबल, उभयाक्षीय केबल। जो डिस्की डोरी होती है ना, डिस्की जो केबल होती है जिसमें एक तो कॉपर वायर होता है और दूसरा वो एक नेट टाइप का वायर होता है, ठीक है, उसको बोलते हैं कोएक्सियल केबल, ठीक है। डीटीएच की केबल मैंने अभी बताया आपको, डिश की जो डिश टीवी की जो केबल होती है, केबल कनेक्शन, इसमें सूचनाएं सामान्यतः एनालॉग के रूप में भेजी भेजी जाती है, ठीक है।
नंबर तीसरा ऑप्टिकल फाइबर। ऑप्टिकल फाइबर जो इंटरनेट की केबल्स होती हैं, जियो फाइबर नेट की जो केबल होती हैं, वो ऑप्टिकल फाइबर केबल्स होती है, ठीक है। इसमें सूचना प्रकाशीय संकेतों के रूप में भेजी जाती है। इस इस माध्यम में ऊर्जा का ह्रास नहीं होता। बाकी में हो सकता है, आपने देखो ना चैनल कई बार उसमें अगर थोड़ा सा अगर वो लूज कनेक्शन होता है तो थोड़े सिग्नल्स हैं, चित्र साफ नहीं आते, फिर हम उसको टाइट करते हैं तो चित्र साफ आना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। तो तीन प्रकार की लाइन होती है संचरण लाइन, समांतर युग्म line, coaxial cable, optical fibre. समांतर युग्म लाइन में जो टेलीफोन की डोरी होती थी जिसमें केवल दो वायर, दो कॉपर वायर होते थे, पुरानी लैंडलाइन की डोरी, उसको कह सकते हैं। कोएक्सियल केबल में आ, हम जो डिश की डोरी है, डिश टीवी की डोरी है, वो हो गई। और ऑप्टिकल फाइबर में, फाइबर में हाई स्पीड इंटरनेट की जो डोरी होती है या केबल होती है, उसको हम यूज करते हैं। उसके बाद में आकाशीय संचार, पहला तो हो गया केबल द्वारा, संचरण लाइन द्वारा, दूसरा होता है आकाशीय संचार द्वारा, विभिन्न रेडियो तरंगों के द्वारा किसी सूचना को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजना। जैसे पहला है भूतरंग संचार, ग्राउंड वेव कम्युनिकेशन, दूसरा है व्योम आकाशीय तरंग मतलब स्काई वेव कम्युनिकेशन, तीसरा है space wave communication. Ground wave communication में 50 किलो हर्ट्ज से 1500 किलो हर्ट्ज की आवृत्ति वाली रेडियो तरंगें भेजी जाती हैं। इनका प्रयोग कम दूरी के संचार में किया जाता है। और तीसरी बात यह है कि पृथ्वी के लगभग समांतर समांतर गति करती है, मतलब पैरेलल एकदम। नंबर दूसरी जो है आकाशीय तरंग, वो दो मिली मेगा हर्ट्ज से तीस मेगा हर्ट्ज आवृत्ति की रेडियो तरंगें भेज सकते हैं। इसमें ये वायुमंडल की परत आयन मंडल से परावर्तित होकर ग्राही तक पहुंचती है, ठीक है ना। जो आयन मंडल होता है, हमने पढ़ा है क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल के ऊपर समताप मंडल, उसके बाद में ओजोन मंडल, फिर आयन मंडल आता है, ठीक है ना। तो आयन मंडल से परावर्तित होकर वापस ग्राही तक पहुंचती हैं। और अंतरिक्ष तरंग संचार, अगर अंतरिक्ष की बात करें तो 30 मेगाहर्ट्ज से और 300 मेगाहर्ट्ज तक या इससे भी अधिक आवृत्ति की तरंगें हों तो उपग्रह संचार में प्रयुक्त होती हैं, जैसे एफएम एवं डीटीएच प्रसारण, ठीक है ना। वो एक सैटेलाइट तक पहुंचती है, सैटेलाइट से फिर बाद में हमारे पास में आती हैं, ठीक है। उसके बाद में सूचना प्रौद्योगिकी के अनुप्रयोग, जो INFORMATION TECHNOLOGY है उनके अनुप्रयोग क्या क्या हैं। सूचना प्रौद्योगिकी विद्युत चुंबकीय तरंगों का प्रयोग करते हैं। ये विद्युत चुंबकीय तरंगें कई प्रकार की हो सकती हैं, ठीक है ना। ये फ्रिक्वेंसी के ऊपर डिपेंड करती हैं और जो वेवलेंथ होती है वो लैम्डा में प्रदर्शित होती है। तो वेवलेंथ के अनुसार इनके अलग अलग प्रकार हो सकते हैं, जैसे रेडियो तरंगे होती हैं, सूक्ष्म तरंगे होती हैं, अवरक्त तरंगे होती हैं, दृश्य प्रकाश, पराबैंगनी किरणें, एक्स रेज, गामा विकिरणें। तो देखिए दृश्य प्रकाश के आगे जो पराबैंगनी, एक्सरे, गामा रेज, इनको हम आंखों से नहीं देख सकते। विजिबल लाइट, विजिबल लाइट के आगे की जो तरंगे होती हैं, केवल ये जो दृश्य प्रकाश है ना विजिबल लाइट, इसको हम देख सकते हैं। इंफ्रारेड वेव्स, इनको भी जो सूर्य की किरणें जिसके थ्रू कपड़े सूखते हैं हमारे, वो इंफ्रारेड ही होते हैं, ठीक है। हमने देखा ना विवग्योर एक होता है, विवग्योर मतलब सूर्य के प्रकाश के जो अलग अलग रंग होते हैं उनके अकॉर्डिंग। तो आगे की जो चारें हैं, चार हैं, रेडियो वेव्स, माइक्रोवेव्स, इंफ्रारेड और विजिबल लाइट्स, ये अनआयननकारी विकिरणें होती हैं, ठीक है ना। ये किस में प्रयुक्त होती हैं? ये प्रयुक्त होती हैं संचार में प्रयोग होता है इनका। लेकिन जो पराबैंगनी किरणें, एक्सरे, गामा रेज ये होती हैं, ये संचार में इनका प्रयोग नहीं होता, संचार में, दूर संचार में इनका प्रयोग नहीं होता है। तो एक्सरे अगर हमको बॉडी के अंदर पार्ट जो है देखने हो तो उनमें एक्सरे का यूज़ किया जाता है। अल्ट्रावायलेट रेज और गामा रेज, इनका यूज भी किया जाता है। उसके बाद में बात करते हैं डिवाइसेस की। Information TECHNOLOGY में आजकल जो नई नई डिवाइसेज चली हैं, ठीक है, उनका क्या क्या यूज है, क्या एप्लीकेशन है, उनके बारे में बात कर लेते हैं। ब्लूटूथ, ब्लूटूथ आपने देखा होगा कान में लगाते हैं आजकल, हेडफोन वाले आ गए, मतलब केवल डॉट्स वाले, जिन जिनको दोनों कानों में लगाते हैं वो मोबाइल से कनेक्ट होते हैं डायरेक्टली। तो क्या फंक्शनिंग है इनकी? ब्लूटूथ ये लगभग 10 से 15 मीटर के क्षेत्र में वायरलेस संचार का माध्यम है, जो कि पर्सनल स्थानीय क्षेत्र नेटवर्क पी लान का निर्माण कर computer, mobile, laptop, speaker, printer, कैमरे आदि आपस में जोड़ता है तथा इनके बीच सूचनाओं का या डेटा का स्थानांतरण होता है। ठीक है, कितनी रेंज होती है? 10 से 15 मीटर की रेंज होती है। वायरलेस संचार का माध्यम है। पर्सनल स्थानीय क्षेत्र नेटवर्क मतलब पी लान का निर्माण करता है। ठीक है, बाकी के बीच में जैसे computer, mobile, laptop, speaker, printer, camera आदि के बीच में सूचना स्थानांतरण करता है। आवृत्ति कितनी होती है इसकी? फ्रिक्वेंसी होती है 2.4 गीगाहर्ट्ज इनकी आवृत्ति होती है। ब्लूटूथ एस I जी मतलब स्पेशल इंटरेस्ट ग्रुप के द्वारा ब्लूटूथ के नए संस्करण का विकास किया जाता है। ब्लूटूथ कब लॉन्च किया गया था? ब्लूटूथ सॉरी ब्लूटूथ 5.0 को जून 2016 में लॉन्च किया गया, जबकि ब्लूटूथ 5.1 को जनवरी 2019 में लॉन्च किया गया। अब ब्लूटूथ के बाद में आती है वाईफाई मतलब वायरलेस फिडेलिटी, ठीक है, या इसको फाइडेबिलिटी भी कहते हैं, हालांकि होता है इसका नाम फिडेलिटी है। ये भी लोकल एरिया नेटवर्क के रूप में कार्य करता है तथा 100 से 150 मीटर के दायरे में डेटा ट्रांसफ़र, वायरलेस इंटरनेट तथा सूचना स्थानांतरण के लिए उपयोगी है। अगर मान लीजिए आपके फ़ोन में इंटरनेट नहीं चल रहा है, आपके पड़ोसी के इंटरनेट चल रहा है, तो आप उससे हॉटस्पॉट ऑन करके और आप अपना वाईफाई यूज़ करते हो, उससे आप अपने फ़ोन में भी उसका इंटरनेट यूज़ कर सकते हो, तो वो वाईफाई होता है।
ये भी ब्लूटूथ की आवृत्ति 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पर कार्य करता है। इसके अलावा ये 5 गीगाहर्ट्ज़ की आवृत्ति पर भी कार्य करता है तथा ब्लूटूथ की तुलना में तेज़ी से डेटा ट्रांसफ़र करता है। पहले ब्लूटूथ से भेजा जाता था डेटा, आजकल हम कोई भी एप्लीकेशन जो होती है, ठीक है ना, उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं और उस एप्लीकेशन के थ्रू हम डेटा ट्रांसफ़र करते हैं, ठीक है। वाईफाई डायरेक्ट एवं वाईफाई कॉलिंग इसके अनुप्रयोग हैं, ठीक है। वाईफाई कॉलिंग भी होती है आजकल, तो वो भी इसके अनुप्रयोग हैं। उसके बाद में आती है लाईफाई, मतलब लाइट फिडेलिटी या फाइडेबिलिटी। इसमें दृश्य प्रकाश की सहायता से इंटरनेट की सुविधा प्राप्त की जाती है। ये अत्यधिक तीव्र गति का इंटरनेट कनेक्शन है जिसमें एलईडी बल्ब से उत्पन्न प्रकाश के माध्यम से डेटा स्थानांतरण किया जाता है। गति तो वाईफाई की तुलना में बहुत अधिक है, लेकिन रेंज बहुत कम है और सुरक्षा की दृष्टि से अत्यंत विश्व विश्वसनीय है। और किसने बताया था इसके बारे में? हेराल्ड हेस ने इसके बारे में बताया था। उसके बाद में बात करते हैं मोबाइल टेक्नोलॉजी की, जो हमारे मोबाइल्स हैं जो आए हैं। मोबाइल एक प्रकार का रेडियो है जिसमें दोहरा कम्युनिकेशन होता है, दोहरा डबल ट्रांसमिशन या डबल कम्युनिकेशन होता है, दोहरा संचार होता है। ये भी रेडियो तरंगों का प्रयोग दूरसंचार में करता है। मोबाइल कम्युनिकेशन सिस्टम की विभिन्न पीढ़ियाँ, जनरेशन, आपने देखा होगा, अब फाइव जी के ज़माना आ गया। वन जी पहले चलता था, उसके बाद में टू जी मोबाइल्स आए, फिर टू जी में स्पीड बहुत कम थी, फिर थ्री जी आए, थ्री में थ्री जी में थोड़ा सा स्पीड बढ़ गया, फिर फोर जी आया, आजकल सभी फोर जी यूज़ करते हैं। अब फाइव जी का ज़माना भी आ गया, चंडीगढ़ में चालू भी हो गया, ठीक है। वन जी, वन जनरेशन 1979 में जापान में प्रारंभ हुआ और इसमें केवल बातचीत हो सकती थी, केवल बातचीत हो सकती थी। ये पीढ़ी एनालॉग सिस्टम पर आधारित थी। फिर टू जी की बात करें, सेकंड जनरेशन, इसमें डिजिटल संकेतों के रूप में सूचनाओं का आदान प्रदान होने लगा। अब मोबाइल पर बातचीत के अलावा क्या कर सकते हैं हम? मैसेज भी कर सकते हैं आ, और इंटरनेट का प्रयोग भी कर सकते थे टू जी में, ठीक है। लेकिन स्पीड बहुत कम होती थी, चौंसठ K B P S kilobyte per second की स्पीड से इंटरनेट की सेवा के कारण मोबाइल डाउनलोडिंग जैसी सुविधा मिलने लगी, ठीक है। 2008-2009 के समथिंग टू जी चलता था, तब बहुत कम स्पीड आती थी। अगर आपको एक एक एम बी का जो है डेटा डाउनलोड करना है तो उसके लिए कम से कम आधा घंटा आपको वेट करना पड़ता था, आधा से एक घंटा, ठीक है ना। जबकि आज फोर जी का ज़माना है, आप पलक झपकते ही एक जी बी की फ़ाइल डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद में थ्री जी की बात करें, इस नेटवर्क में सबसे बड़ा परिवर्तन ये आया कि ऑडियो के साथ में मैसेज तो कर ही सकते हो, ऑडियो के साथ में मतलब बातचीत के साथ साथ में आप वीडियो कॉलिंग भी कर सकते हो। और इंटरनेट स्पीड चौंसठ के बी पी एस से कितनी हो गई, two M B P S, two megabyte per second से सात मेगाबाइट पर सेकेंड तक हो गई है। डाउनलोडिंग में वृद्धि हुई है, ठीक है। फिर फोर जी की बात करें, इस नेटवर्क में इंटरनेट स्पीड में अत्यधिक वृद्धि हुई है। फोर जी की तीन पीढ़ियाँ हो गई। सबसे पहले जियो ने जो फ़ोन निकाला था वो एल टी ई का था, लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन का था। उसके बाद में एल टी ई एडवांस आया और अब वोल्ट आ गया, voice over long term evolution. तो जो एल टी ई था, एल टी ई में डेटा स्पीड 500 सौ एम बी पी एस, ठीक है, इतनी थी। वॉइस कॉल और डाउनलोडिंग साथ साथ चल सकती थी, आप किसी से बात भी कर रहे हो और डाउनलोडिंग भी कर रहे हो, दोनों एक साथ में हो रहा है। फिर जो एल टी ई एडवांस आया उसमें डेटा स्पीड हो गई one G B P S, one gigabyte per second. उसमें पाँच सौ थी, एडवांस में वन जी बी हो गया। और जब वोल्ट की बात करें जो आजकल हमारे फ़ोन में चलती है, ठीक है, अभी जैसे मैं टैब में ये वीडियो बना रहा हूँ तो इस टैब में फोर जी है, ठीक है, तो इसको बोलेंगे VoLTE, voice over long term evolution. Data speed one G B P S, इसमें वॉइस कॉल भी इंटरनेट डेटा के रूप में भेजे जाते हैं, जिससे आवाज़ स्पष्ट सुनाई दी जाती देती है, ठीक है ना। <coughs> आजकल डेटा की चिंता नहीं है, आप सात सौ उन्नीस का रिचार्ज करोगे जियो का तो आपको दो जी बी पर डे का आएगा, ठीक है, फिर या ज़्यादा का करोगे तो ज़्यादा का आएगा। उसके बाद में दो बातें आपको ध्यान रखनी है, G S M global system for mobiles और C D M A code division multiple access. पहले सी डी एम ए की सिम चलती थी, ठीक है, जो रिलायंस में चला करती थी। आजकल जी एस एम और सी डी एम ए दोनों कॉमन कर दिया एक तरह से। जी एस एम अपने जब मोबाइल की सेटिंग में देखोगे आप तो जी एस एम और आपको जब आ, इसका एप्लीकेशन देखोगे तो उसमें जी एस एम और सी डी एम ए इन दोनों दोनों को सेलेक्ट करना पड़ता है।